Hello friend, welcome to Aarna foodie kitchen. आज मैं बना रही हूँ मार्शमेलो और ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं और ये बच्चों के फेवरेट होते हैं और बहुत ही इजी रेसिपी है। तो चलिए बनाते हैं। तो मार्शमेलो बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे 2 टेबल स्पून लिया है जेलेटिन और ये जेलेटिन आसानी से मार्केट में मिल जाती है और इसको हम थोड़ी देर भिगो करके रखेंगे। मैंने आधा कप पानी लिया है और उसमें इसको हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, ये फूल जाएगी। तो मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, उसमें मैं डालूंगी 1 कप चीनी, आधा कप पानी और इसको चीनी को मेल्ट होने तक इसको पकाएंगे। तो ये देखिए शुगर अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब मैं इसमें जेलेटिन मिक्स कर दूंगी। तो ये जेलेटिन भी अच्छे से फूल गया है और हम इसको इसका अच्छे से मिक्स करके इसको आप लगातार चलाते रहिए और इसमें एक उबाल आ जाएगा। पहले हम फ्लेम को हाई रखेंगे, जब इसमें एक बॉयल आ जाएगा तो हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको लगातार हम चलाते रहेंगे और इसी तरह से हम इसे पकाएंगे। इसको देखने के लिए कि ये बना है कि नहीं, तो ये देखिए मैंने स्पैचुला में लिया है और ये देखिए किस तरह से ये टपक रहा है। तो ये ऐसे ही होना चाहिए, तो इसका मतलब ये रेडी है। तो ये देखिए मैंने इसको एक बाउल में निकाल लिया है। इसको हम ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, 2 मिनट के लिए छोड़ करके आप इसे एक बाउल में निकाल लीजिए और इसको आप इलेक्ट्रिक बीटर से अच्छे से बीट कर लीजिए। तो ये देखिए ये रेडी हो गया है। एक ये फॉर्म जैसा बन गया है, जैसे हम क्रीम को बीट करते हैं उस तरह का ये थोड़ा हो गया है। अब मैं इसे थोड़ा सा इसको हम लिक्विड ही छोड़ना है और नहीं तो ये जमने लग जाएगा। और अब हम इसको मोल्ड में डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है, ये एक मिठाई का ये बॉक्स है जिसमें ये मिठाई आती है। तो ये प्लास्टिक का है, तो आप कोई भी मोल्ड ले लीजिए और उसमें नीचे ऑयल ज़रूर लगा लीजिए। मैं भूल गई थी ऑयल लगाना, थोड़ा सा प्रॉब्लम हुई थी मुझे वापस इसको निकालने में। और आधा मैंने वाइट डाला है, आधे में मैंने कलर मिक्स कर लिया है और इसको मैं इसके ऊपर डाल के इसे अच्छे से फैला लेंगे। तो आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो ये मैंने अच्छे से ये फैला रही हूँ मैं इसको, और इसमें जो एयर बबल्स बनते हैं उसको आप फोड़ लीजिए। तो ये मैंने फैला लिया है और इसको हम 2 से 3 घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। तो ये देखिए ये जम गया है। अब मैं इसे मोल्ड में से निकाल लेती हूँ और यहाँ पे मैं ले रही हूँ 2 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर और 2 बड़े चम्मच लूँगी मैं शुगर पाउडर, और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके ऊपर हम फैला लेंगे। अच्छे से हाथ से फैला लीजिए जिससे ये हाथ में चिपकेगा नहीं। और इसको आप इस मोल्ड में से निकाल लीजिए। तो मैं ऑयल लगाना भूल गई थी, थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हुई थी निकालने में, लेकिन निकल गया था। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से इस तरह से निकाल लूँगी। तो इसमें आप कॉर्नफ्लावर और शुगर का पाउडर लगाते जाएंगे तो ये आसानी से निकल जाएगा।
तो ये देखिए ये निकलने लग गया है, ये देखिए आ गया है ये। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है और अब मैं इसको पीसेस में हम इसे कट कर लेंगे। तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर अच्छे से और शुगर पाउडर अच्छे से लगा दीजिए। और ये देखिए, और ये से क्या होगा कि चिपकेगा नहीं। और अब इसमें इसके पीस कट कर लीजिए। तो मैं इसमें नाइफ से इसको कट कर लूँगी और जो कट करते जाएंगे उस पर भी आप कॉर्नफ्लावर अच्छे से लगाते जाइए, तो इससे चिपचिपाहटपन जो होती है वो नहीं होगी। और ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। मैंने इसके सारे ये पीसेस कट कर लिए हैं और इसके ऊपर और थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर और शुगर पाउडर डाल के अच्छे से इन्हें अच्छे से कोट कर लेंगे। और ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। और इसी तरह से आप पीस को ज़रूर बनाइए। तो ये सारे मार्शमेलो रेडी हो गए हैं और बच्चों की ये बहुत ही फेवरेट होते हैं। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने बच्चों को बना के खिलाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। Thank you.